यह क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। यहाँ पर दिया गया है cos theta plus cos two theta plus cos three theta plus cos four theta और पूरे का अपान में है sine theta plus sine two theta plus sine three theta plus sine four theta equal to लाना है cot five theta by two, ठीक है। इसको हम ट्रिक से भी बता सकते हैं, यहाँ पर डायरेक्ट ही। यहाँ पर ऊपर में सब में कॉस है और नीचे सब में साइन है, ठीक है। और यहाँ पर थीटा फिर टू थीटा फिर थ्री थीटा फिर फोर थीटा है, ठीक है। और नीचे बस साइन में सब में सेम है। तो यहाँ पर क्या किया जाता है, ऊपर कॉस है नीचे साइन है, ठीक है। कॉस बटा साइन किसमें होता है, कॉट में होता है। और यहाँ पर फर्स्ट ये थीटा है और लास्ट में ये फोर थीटा है, इन दोनों को जोड़ना होता है, ठीक है। फोर थीटा और ये थीटा कितना हो गया, फाइव थीटा हो गया और पूरे का बटा दो लगा देना होता है, बस यही इसका आंसर हो जाता है। तो यहाँ पर इसको लेकिन लॉन्ग में लगाना है तो यहाँ पर ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले क्या करना होता है इस टाइप के क्वेश्चन में, यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर जो फर्स्ट ये है और ये है, ठीक है। यहाँ पर कॉस थीटा और प्लस कॉस फोर थीटा, इसको आपको साथ में रखना है और प्लस में ये कॉस टू थीटा और कॉस थ्री थीटा, इसको भी साथ में रखना है, cos two theta plus cos three theta, ठीक है। और पूरे का बटा यहाँ पर ये साइन थीटा और प्लस साइन फोर थीटा, ठीक है, साइन फोर थीटा और प्लस का ये बीच वाला दोनों सेम रखना है, sine theta sine two theta plus sine three theta, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज और भी कर सकते हैं आप, अगर करना चाहें तो ज्यादा बेटर रहेगा। यहाँ पर पहले बड़े वाली संख्या को पहले रखिए, छोटे वाली संख्या को बाद में, ठीक है। यहाँ पर फोर थीटा ज्यादा है और ये थीटा कम है, ठीक है। तो यहाँ पर पहले बड़े वाले को रखना है, cos four theta plus cos theta. इस तरीके से करने पे ये ज्यादा आसान हो जाता है। और यहाँ पर भी सेम करना है, cos three theta plus cos two theta और पूरे का बटा यहाँ पर साइन फोर थीटा, इसको पहले रखना है, ठीक है, और प्लस में साइन थीटा प्लस यहाँ पर साइन थ्री थीटा प्लस का साइन टू थीटा। अब इसके बाद एक चीज और भी ध्यान रखना है, यहाँ पर फोर थीटा यहाँ पर थीटा है, ठीक है, यानी कि फाइव थीटा यहाँ पर भी है, ये थ्री थीटा ये टू थीटा ये भी फाइव थीटा है अगर जोड़ा जाए तो, ये फोर थीटा ये थीटा ये भी फाइव थीटा है, ये भी फाइव थीटा है, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पर आपको सूत्र याद रखना होगा, तो यहाँ पर हम सूत्र यहाँ पर बगल में यहाँ पर नीचे ही लिख देते हैं, ठीक है, जिससे आपको आसानी हो। यहाँ पर सबसे पहले हम cos A plus cos B का सूत्र लिखते हैं, जो कि हमें इसमें यूज करना होगा, क्योंकि cos A plus cos B type का है, ये भी cos A plus cos B type का है, तो यहाँ पर सूत्र यही लगना है। तो इसका जो सूत्र होता है टू कॉस, एक चीज और ध्यान रखना है, कॉस जब भी रहता है यहाँ पर प्लस अगर है तो यहाँ पर कॉस का ही यूज होता है, two cos A plus B by two. बस यहाँ पर आपको क्या करना है, ये कॉस लिखना है और यहाँ पर चिन्ह आपको चेंज कर देना है, A minus B by two. इसी तरीके से यहाँ पर ये साइन का भी सूत्र बनता है, sine A plus sine B का।
बस इसमें ये चेंजिंग होता है, एक में साइन होता है, एक में कॉस होता है। Two sine A plus B by two into में cos A minus B by two होता है, ठीक है। बस यही आपका चेंज होता है। ये साइन यहाँ पर सॉरी यहाँ पर दोनों में कॉस होता है, यहाँ पर पहले साइन उसके बाद कॉस होता है, बाकी सेम फार्मूला है। अब यहाँ पर हम पुट करते हैं यहाँ पर वैल्यू। तो सबसे पहले यहाँ पर इसको ऊपर वाले को सिंप्लीफाई करते हैं, ये cos four theta plus cos theta, ठीक है। इसमें हम फार्मूला ये यूज करेंगे, इसको लिख सकते हैं टू कॉस ए के स्थान पे क्या है कि ये फोर थीटा है और बी के स्थान पे क्या है, थीटा है, ठीक है। तो four theta plus theta by two और इंटू में कॉस, फिर से कॉस ए माइनस बी, ठीक है, cos four theta minus theta by two. इतना करने के बाद यहाँ पर प्लस है। अब फिर से यहीं पर फार्मूला लगाएंगे कॉस थीटा, कॉस इस यही formula cos A plus cos B का, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो गया, सॉरी यहाँ पर टू और टू टाइम्स हो गया यहाँ पर two times of cos theta, three theta plus two theta by two और यहाँ पर हो गया इंटू में cos three theta minus three theta minus two theta by two और पूरे का बटा यहाँ पर सेम इसमें भी करना है साइन के लिए टू साइन यहाँ पर A plus B by two यानी कि फोर थीटा प्लस थीटा, ठीक है, फोर थीटा प्लस थीटा पूरे का बटा दो और इंटू में यहाँ पर हो जाएगा, इसके बाद इसमें कॉस होता है, ठीक है, cos A minus B, A minus B यानी कि यहाँ पर four theta minus theta by two, आगे प्लस में यहाँ पर सेम फार्मूला यूज करेंगे sine A plus sine B का, यही फार्मूला फिर से यूज करना है, two sine three theta plus two theta by two into cos three theta minus theta by two, ठीक है। अब इसको सिंप्लीफाई यहाँ पर हम करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देखा जाए ये हो गया two cos theta, two cos ये फोर थीटा और ये थीटा है, ठीक है, फाइव थीटा बाई टू हो गया इंटू में cos four theta minus theta यानी three theta by two, three theta by two, आगे प्लस है टू कॉस यहाँ पर होगा ये five theta by two, five theta by two into में ये है cos, cos three minus two करेंगे सिर्फ थीटा ही बचेगा, थीटा बाई टू और पूरे का बटा यहाँ पर ये हो गया two sine five theta by two into cos three theta by two और प्लस का two sine five theta by two into cos यहाँ पर, यहाँ पर टू थीटा था, ठीक है, कॉस थीटा बाई टू।
अब यहाँ पर ऊपर में देखा जाए, यहाँ पर two cos five theta by two, ये भी two cos five theta by two, दोनों में कॉमन है, ठीक है। तो यहाँ पर कॉमन लेंगे two cos five theta by two common है, तो यहाँ पर ऊपर बचेगा cos three theta by two plus, और यहाँ पर कितना बचेगा ये कॉस थीटा बाई टू बचेगा, कॉस थीटा बाई टू बचेगा। अब यहाँ पर नीचे कॉमन लेना है, यहाँ पर देखा जाए two sine five theta by two है, इसमें भी two, two sine five theta by two है, two sine five theta by two common है, तो यहाँ पर बचेगा क्या cos three theta by two, cos three theta by two और प्लस का यहाँ पर ये बचा cos theta by two, cos theta by two. अब यहाँ पर देखा जाए ये दोनों ऊपर नीचे कैंसिल आउट हो गए और यहाँ से टू टू भी कैंसिल आउट हो गया, ये cos five theta by two और पूरे का बट्टा sine five theta by two. इसको, इसको कैंसिल मत करने लगना क्योंकि ये कॉस थीटा है यानी कि कोड है, ये जो दिख रहा है ये five, five theta by two, ये आपका कोड है, ठीक है, ये कैंसिल आउट नहीं होते हैं। तो यहाँ पर कॉस बटे साइन होता है, इसका मतलब होता है ये cot, cot five theta by two, जो कि हमें लाना था, ठीक है, equal to right hand side, इसको आप लिख सकते हैं। तो I hope ये आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो अपने कॉपी में इसे अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए। धन्यवाद।